हेलो दोस्त, New Safar चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि NPCIL recruitment के बारे में, असिस्टेंट Mechanical के बारे में। यहाँ पर देखें सैलरी, सिलेबस, सिलेक्शन प्रोसेस क्या रहने वाला है, पूरी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में मिलेगी, तो कृपया वीडियो के अंत तक बने रहे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले आप लोग का सिलेक्शन प्रोसेस में एजुकेशन क्वालिफिकेशन में क्या मांगा गया है। Diploma holder with not less than sixty percent marks, mechanical, electrical, instrumentation, उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं केमिकल, इलेक्ट्रॉनिक्स और engineering recognise by the government of India. आप लोग देख सकते हैं एम एच आर डी यहाँ पर बताया गया है। उसके बाद से यहाँ पर the the diploma in engineering should be the three year duration after S S C H S C. आप लोग का देख सकते हैं थ्री ईयर के डिप्लोमा मांगा गया है। यदि आप लोग इलेक्ट्रिकल, Mechanical वगैरह से यदि दसवीं के बाद से दसवीं के बाद से डिप्लोमा किए हैं तो आप लोगों को मान्य नहीं होगा। तो आप देख देख सकते हैं यदि I T I भी किए हैं तो मान्य नहीं होगा। यहाँ पर देख सकते हैं थ्री ईयर डिप्लोमा इंटर के बाद से मांगा गया है। उसके बाद से आगे देख सकते हैं इसमें बताया गया कि इसमें सबसे नीचे देखेंगे should have had English as one of the subject इधर S S C H S C level examination, मतलब किसी सब्जेक्ट में आप लोग देख सकते हैं इंग्लिश रहना चाहिए, जैसे कि हाई स्कूल या इंटर में। सैलरी के बारे में जान लेते हैं तो यहाँ पर बताया गया है साइंटिफिक ट्रेन स्टाइपेंड ट्रेनिंग, उसके बाद से यहाँ पर साइंटिफिक असिस्टेंट यहाँ पर बताया गया है। यहाँ पर देख सकते हैं डिप्लोमा होल्डर इंजीनियरिंग। यदि इलेक्ट्रिकल से हैं तो यहाँ पर देख सकते हैं duration first year of training stipend सोलह हज़ार पर मंथ। यहाँ पर देख सकते हैं ट्रेनिंग के पहला साल में आप लोगों को सोलह हज़ार रुपये पर महीने के हिसाब से दिया जाएगा। Next year next six month of training, आप अगले छः महीने ट्रेनिंग के लिए आप देख सकते हैं अठारह हज़ार पर मंथ के हिसाब से दिया जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं बताया गया कि after successful completion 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 of the completion of the training the training are likely to be the considered for the appointment to the post of scientific assistant be in the pay as पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये आप लोग को दिया जाएगा। जब फाइनल आप लोग का ट्रेनिंग कंप्लीट हो जाता है तो उसमें आप लोग पैंतीस हज़ार पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये दिया जाएगा। In level level six of revised pay structure, मतलब कि आप लोग जो नया लेवल है जो सैलरी का उसके अनुसार पैंतीस हज़ार चार सौ रुपये दिया जाएगा। और भी प्लस उसमें आप लोग का अलाउंसेज भी रहेगा रहेगा जैसे कि बेनिफिट वगैरह मिलता है, मेडिकल आप लोग को और भी अलाउंसेज रहते हैं, वो सब H R A D A T A सब मिलता रहता है, वो सब भी इसमें इसमें मिल जाएगा प्लस करके। तो करीब आप लोग का वही पचास हज़ार के आसपास सैलरी पहुंच जाएगा आराम से। तो सैलरी बहुत अच्छा रहने वाला है, कोई दिक्कत नहीं होगा इसमें। यहाँ पर देख सकते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड में मांगा गया है कि फिजिकल आप लोग का कम से कम पैंतालीस दशमलव पाँच किलो होना चाहिए वजन, उसके बाद से एक दस एक सौ साठ सेंटीमीटर हाइट होना चाहिए। यहाँ पर देख सकते हैं इलेक्ट्रिकल्स हैं तो यहाँ पर बता दिया गया है। आगे देख लेते हैं इसमें जो जो बॉन्ड दिया गया है, बॉन्ड में कैटेगरी फर्स्ट वाले कैंडिडेट के लिए यहाँ पर देख सकते हैं तीन लाख तीन हज़ार रुपये बॉन्ड रहने वाला है, साढ़े चार साल के लिए रहेगा। यहाँ पर देख सकते हैं।
उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं जितने भी कैंडिडेट अप्लाई किए हैं इलेक्ट्रिकल से, तो उन लोगों का पेपर भी कराया जाएगा। तो पेपर में आप लोग को क्या क्या कराया जाएगा यहाँ पर देख सकते हैं stipend training scientific assistant category first में डिप्लोमा होल्डर जितने भी कैंडिडेट हैं उनका देख सकते हैं। यहाँ पर रिटन एग्जामिनेशन और पर्सनल इंटरव्यू होने वाला है। बेस्ड ऑन OMR भी हो सकता है या कंप्यूटर बेस्ड भी हो सकता है। चलिए जान लेते हैं सिलेबस में क्या क्या पूछा जाएगा। सिलेबस में यहाँ पर बता दिया गया है कि लिखित परीक्षा में दो घंटे का पेपर रहेगा, उसके बाद एक सौ बीस प्रश्न होंगे, चार विकल्प होंगे। और उसके बाद यहाँ पर नीचे देखेंगे तो इसमें आप लोगों को बताया गया कि एक क्वेश्चन सही करते हैं तो तीन नंबर दिया जाएगा और एक नंबर काट लिया जाएगा गलत क्वेश्चन के लिए। क्या क्या पूछा जाएगा, भाग फर्स्ट भाग सेकेंड दो पार्ट में होने वाला है, एक ही बार में होगा। तो पार्ट फर्स्ट में आप लोग इंग्लिश रहेगा, बीस क्वेश्चन रहेगा, जनरल अवेयरनेस जी ए रहेगा आप लोग यहाँ पर बीस क्वेश्चन, क्वांटिटी एप्टीट्यूड रहेगा बीस क्वेश्चन रहेगा। उसके बाद से देख सकते हैं जिस भी आप लोग का डिसिप्लिन से है, मतलब इलेक्ट्रिकल से है, तो आप लोग को साठ क्वेश्चन वहाँ से पूछा जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं जो बताया गया कि आप लोग को यहाँ पर जान ही लिए हैं कि तीन नंबर दिया जाएगा। उसके बाद से यहाँ पर देख सकते हैं एक नंबर काट लिया जाएगा। कम से कम आप लोग you R E W S है तो चालीस परसेंट नंबर लाना आवश्यक है। S T S C O B C P W B D से है तो तीस परसेंट नाम लाना आवश्यक है। ये बात कर लेते हैं इंटरव्यू में आप लोग क्या क्या पूछा जाएगा। इंटरव्यू में आप लोग का देख सकते हैं यहाँ पर बताया गया कि the candidate will be shortlisted in the each discipline for the personal interview एक रेशियो फाइव, मतलब कि आप लोग एक सीट पर पाँच लोगों को बुलाया जाएगा इंटरव्यू के लिए। यहाँ पर देख सकते हैं wherever is the number of candidate are the more than five, मतलब कि पाँच से अधिक भी हो सकता है, लेकिन यहाँ पर बताया गया कि in the order of merit prepared after examination, मतलब एग्जामिनेशन के बाद से आप लोगों को मेरिट बनेगा। सौ नंबर का इंटरव्यू रहने वाला है, उसके बाद से फिफ्टी फिफ्टी कर करके आप आप लोग का फाइनल मेरिट बनेगा, मतलब रिटर्न एग्जामिनेशन से फिफ्टी परसेंट मार्क्स लिए जाएंगे और इंटरव्यू से फिफ्टी परसेंट मार्क्स लिए जाएंगे। उसके बाद हंड्रेड परसेंट का आप लोग का मेरिट बनेगा, उसके बाद से आप लोग को फाइनल सिलेक्शन दिया जाएगा। कोई भी सवाल और सुझाव तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। और आपको बता दें कि Telegram ग्रुप में नहीं ज्वाइन हुए हैं तो अभी कभी ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर भी आप लोग को सभी सवालों के जवाब मिल जाते हैं। तो मिलते हैं नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद दोस्त।